कि उसे है खौफ कि जमानों पे क्या गुजरेगी मुझे है खौफ दिल के अर्मानों पे क्या गुजरेगी खुदा क्यों कर समझे तकलीफ हमारी खुदा क्यों कर समझे तकलीफ हमारी जब इनसान ही न समझा कि इनसानों पे क्या गुजरेगी और उसे शहर छोड़ने से पहले इतना सोचना चाहिए था यश उसे जो ना देखें तो दीवानों पे क्या गुजरेगी अब कुछ नया सुना देता हूँ गजल सुनना कि वो सोचते हैं कि किसमत से मिला है पर यकीन मानो सम महनत से मिला है किसी को प्यार भी गिड़गिड़ा के मिला हमें तो दर्द भी इज़त से मिला है हैं यार हम छोटे घर के लोग हैं यार हमें तो कपड़ा भी जरूरत से मिला है एक गजल और सुनना कि अब खुद को इस तरह से खरोचा न करेंगे अब खुद को इस तरह से खरोचा न करेंगे सोचा है कि अब तुमें सोचा न करेंगे आखों से पढ़ सको तो पढ़ लेना तुम मुझे अब दर्द अपना मूँ से तो बोला न करेंगे और शेर सुनना कि इतना तो सिखला ही दिया एक हसीन ने इतना तो सिखला ही दिया एक हसीन ने भोली सूरत पे भी अब भरोसा न करेंगे थोली सूरत पे भी अब धरोसा ना करेंगे और एक सिर्फ एक मतला बनाया है मतला ही मतला सुन लेना मुझे ऐसा लगता है इस मतले में जान है आगी गजल पूरी बनाऊगा लेकिन मतला मतला है कि मा की आख में महंगा समोती छोड़ाएं हैं मा की आख में महंगा समोती बोटी चोड़ाएं बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया एक मतला और एक पूरी गजल है कि मोटिवेशन लिखने कोशिर किया है देखना अगर आपको भी मिलता है तो जैसे मैंने खुछ से अपने आप से बात करते हुए लिखिए गजल कि अपने आप से बात चल लिए कि आनगे ना तूट अभी और भी इम्तिहान बाकी है दिखा जिंदा है तु तुझ में भी जान बाकी है जो सोच्छते हैं उन्होंने जीत ली दुनिया उनसे कह दो जीतने को आसमान बाकी है उनसे कह दो जीतने को आसमान बाकी है जो देखके मुड़ गए थे वो रुक के देखेंगे अभी मेरी और दुन्या की पहचान बाकी है कि मैं जब भी हारने लगता हूँ इक आवाज कहती है यस्मा छोड़ना मैदा के जब तक जान बाकी है एक इतनी खास मुझे पसंद नहीं लें आपको सुनाता हूँ साइध अच्य लगे कि दर्द जितना बढ़ता जा रहा है शेर उतना निखरता जा रहा है दर्द जितना बढ़ता जा रहा है शेर उतना निखरता जा रहा है दुगोने पे लगा है दर्या जिसको वो कत्रा उभरता जा रहा है जिम में दारियां मुझे को खा रही है मुझे में कोई शक्स मरता जा रहा है जलना है जरूरी तो चल रहा हूं मेरा पाउं जलता जा रहा है हर बार मेरा वो हक खा जाता है अच्छे से अच्छा रिस्था शक खा जाता है आंचे से अच्छा रिष्ता शक खा जाता है और पूच्छते हो महबत मुकम्ल क्यू नहीं होती? महबत को भी तो मशब खा जाता है आपको एक और सुनाना चाहूँ है यह नहीं है पता नहीं कैसी लगेंगे तुम उस्से दूर होके किधर जाएगा तुम उस्से दूर होके किधर जाएगा एक सुरी तुम उस्से दूर होके किधर जाएगा हां यकीनन दिल से उतर जाएगा हाँ यकीनन दिल से उतर जाएगा ए इश्क तूने भी खा लिया एक लौता कमाने वाला अब वो मर जाए तो पूरा घर मर जाएगा एक मतलब एक शेर इतना कुछ खास नहीं है लेकिन आप सुनना कि हालातों से अभी लडाई चल रही है हालातों से अभी लडाई चल रही है मेरी जिंदगी की पढ़ाई चल रही है तो आपकी कमाई में तो मौत चल रही थी अपनी कमाई में महंगाई चल रही है और एक और गजल कि ठोकरों पे मार दी जिन्दगी मैंने मत्पूश कैसे गुजार दी जिन्दगी मैंने सुनी धड़कनों की आवाज कुछ तेज करके फिर शेर में उतार दी जिन्दगी मैंने लोग वार देते हैं महबत में जिन्दगी अपनी कोई तो कहे माबाप पे वार दी जिन्दगी मैंने सायद मेरी आवाज में ही दम नहीं था मत्पूश तुझको कितनी पुकार दी जिन्दगी मैंने अरी चल रही है अब क्या बताए हालत क्या हमारी चल रही है लग रहा है गर्दन पे आरी चल रही है जब से कर्ज लेना सीख गए हम हर जगा बस उधारी चल रही है कि जमाने में सच की आउकात ही क्या यकी मानो यहां बस होश्यारी चल रही है और मेरे पिता सी लगती है मुझको यह चिडिया भी तिनका तिनका करके इसकी घर बनाने की तयारी चल रही है कि जमाने की तो बस्टारी चल रही है